आज के इस वीडियो में आपको बताने वाले कक्षा नौवीं का विज्ञान का जी दूरी और विस्थापन में अंतर। यह अंतर बहुत ही आईएमपी है, यानी कि हर साल आपसे पूछा जाता है। तो देखिए, दोनों में अंतर पढ़ने से पहले हम दोनों को समझ लेते हैं। देखिए, इन तीनों चित्रों के द्वारा मैं आपको दूरी और विस्थापन में अंतर बताऊंगी। ये दूरी क्या है, जो सड़क के द्वारा जो जिस यहाँ से हमें जाना है तो यहाँ सी तक जाना है, जो रास्ता तय किया गया उसी पर दूरी जाएगी। और विस्थापन में क्या है, ये यहाँ से यहाँ पर फकेगा, यानी कि शॉर्टकट ढूंढेगा, वही आपका विस्थापन। और इसमें देखिए आप, इसमें क्या है, ये एक ही रास्ता है आपका जाने का, केवल एक ही रास्ता है, यही तो आपकी दूरी रहेगी, यानी कि इसका कोई शॉर्टकट रास्ता नहीं है। देखिए शॉर्टकट में क्या है, विस्थापन शॉर्टकट ढूंढता है, लेकिन यह रास्ता केवल एक ऐसा रास्ता है जो एक ही रास्ता है, इसी पे से ही जाना है। उस कंडीशन में दूरी भी यही है आपकी और विस्थापन भी यही है। अब तो दूरी देखिए, उस कंडीशन में दूरी क्या है, विस्थापन का बराबर है, लेकिन ऐसे तो दूरी क्या है, विस्थापन से बड़ी है, क्योंकि ये ज़्यादा लंबाई दूर तय करेगी और जो विस्थापन वहाँ कम लंबाई दूरी तय करेगी, इस इसलिए। और इस कंडीशन में क्या है, दूरी है वहाँ क्या है, विस्थापन के बराबर होगी। देखिए बड़ी और ये चिन्ह आपका बराबर का, एक कंडीशन ये होगी कि विस्थापन भी क्या है, दूरी का बराबर ही रहेगा। और देखिए तीसरी कंडीशन क्या है, ये यहाँ से जाना है, इसे इसे यहाँ पे, यहाँ से यहाँ तक जाना है, ये आपका सीधा रास्ता है। जो हम सीधा है वहाँ के आपका पॉजिटिव यानी कि धनात्मक। और देखिए फिर ये जो विस्थापन ये इधर का साइड आ रहा है, यानी कि उल्टा आ रहा है, तो उल्टा क्या होगा आपका, ऋणात्मक। तो विस्थापन क्या होगा, धनात्मक और ऋणात्मक। कैसा, जैसे कि मैंने आपको दूसरे चित्र में बताया था, ये एक ही कंडीशन है कि इसमें विस्थापन भी उसी दिशा में जाएगा और दूरी भी, तो उस कंडीशन में मान कैसा होगा, धनात्मक, और उल्टी दिशा में जाएगा तो मान ऋणात्मक होगा, और एक मान शून्य होगा। यदि आपको यहाँ पर कुछ खरीदने जाना है, यहाँ से यहाँ से आपको खरीदने जाना है कुछ सामान, तो आप यहाँ पर चले गए खरीद के, यहाँ से यहाँ तक चले गए और वापस से वापस इधर ही गए यहाँ पर, तो उस कंडीशन में विस्थापन का मान शून्य होता है। जब कोई सी भी चीज वापस लौट के आ जाती है उस कंडीशन में विस्थापन का मान शून्य हो जाता है। और देखिए एक एंगल में बना रही हूँ, जब ये एंगल ये पूरा हो जाता है, पूर्ण एक यहाँ से शुरू हुआ था ये, देखिए फिर से ही देख यहाँ से शुरू हो रहा है, ये बनते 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 वापस ये यहाँ पर ही समाप्त हुआ। तो जब एंगल वृत्तीय गति में एक चक्र पूर्ण कर लेता है उस कंडीशन में भी विस्थापन कैसा होगा, शून्य होगा। तो ये आपको समझ में आ गया। देखिए अब हम अंतर देखते हैं। तो देखिए पहला अंतर क्या है कि वस्तु द्वारा क्या है, वस्तु द्वारा तय किए गए रास्ते की लंबाई को दूरी कहेंगे हम, और विस्थापन किसी निश्चित दिशा में गतिमान वस्तु की प्रारंभिक तथा अंतिम स्थिति के बीच की न्यूनतम दूरी को विस्थापन कहते हैं। इसके बाद है दूसरा पॉइंट कि दूरी एक अदिश राशि है और विस्थापन एक सदिश राशि है। तीसरा पॉइंट क्या बनेगा कि दूरी का मान ऋणात्मक नहीं हो सकता है और सदैव कैसा होगा, ऋणात्मक, धनात्मक। क्यों होगा, देखिए मैंने आपको अभी बताया था ये उसी रास्ते पर निर्भर करेगी जिस रास्ते को बनाया गया है, तो सीधे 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 मार्ग में जाएगी, वहाँ उल्टे तो नहीं जाएगी। तो इसी कंडीशन में दूरी का मान धनात्मक होता है और विस्थापन का मान शून्य भी हो सकता है और ऋणात्मक भी और धनात्मक भी हो सकता है। चौथा पॉइंट ये है कि यह वस्तु के द्वारा, तो जो वस्तु के द्वारा तय किया गया रास्ता है उस पर निर्भर करेगा, जो बनाया गया रास्ता है जाने का सही उसी पर ही निर्भर करेगा, लेकिन विस्थापन अलग रास्ता अपना ढूंढ लेगा, यानी शॉर्टकट ढूंढेगा कि नहीं, वहाँ शॉर्टकट ढूंढेगा। तो यहाँ वस्तु द्वारा तय किए गए रास्ते पर निर्भर नहीं करता है। तो आशा है कि आपको अच्छे से समझ में आ गया है दूरी और विस्थापन दोनों में अंतर। तो आप इस अंतर का स्क्रीनशॉट ले लीजिए। देखिए नोट्स भी आप साथ ही साथ बनाते चलिए, बहुत ही आईएमपी क्वेश्चन है ये, आपसे हर साल ही पूछा जाता है और इस क्वेश्चन को आप अच्छे से कंप्लीट करिएगा।